Hlw friends, आज हम स्टार्ट करने वाले Bsc3rdsemesterchemistry, जिसमें unit 1 देखेंगे Chemical kinetics रासायनिक बलगतिकी। तो भाई इसकी बहुत डिमांड थी कि सर bscthirdsemesterchemistry के वीडियो लाओ, ठीक है, तो इसलिए आज हम unit 1 देखेंगे इसकी Chemical kinetics रासायनिक बलगतिकी। बात करें तो ये इसका इंट्रोडक्शन वीडियो, इस पर हम इसका इंट्रोडक्शन लेंगे, रासायनिक बलगतिकी होती क्या है और इसमें जो ये अभिक्रियाएं हैं ये किस पर आधारित रासायनिक बलगतिकी, उसकी बात करेंगे, ठीक है। तो बहुत आसान है, तो चलो बात करते हैं रासायनिक बलगतिकी की, Chemical kinetics की। तो देखो पहले इसकी थ्योरी पढ़ लो। कह रहा है देखो यह विज्ञान की वह ब्रांच है, बहुत आसान है ये, ठीक है। देखो ध्यान से पढ़ो, एकदम बेसिक से सीखेंगे। यह विज्ञान की वह ब्रांच है, कह रहा है यह विज्ञान की वह शाखा है जिसमें रासायनिक अभिक्रियाओं की दर एवं उसके दर को प्रभावित करने वाले कारक जैसे सांद्रता, ताप, उत्प्रेरक की उपस्थिति और आदि के प्रभाव का अध्ययन किया जाता है रासायनिक बलगतिकी के अंतर्गत। क्या सीखा आपने, क्या होता है इसके अंतर्गत? इसके अंतर्गत रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया जैसे रासायनिक अभिक्रिया में आपको पता होगा सबसे पहले अभिकारक होता है, फिर उससे क्या बनता है उत्पाद। जैसे देख सकते हो ये एक रिएक्शन लिखी हुई है H two plus O two, जिससे बना क्या H two O. H two plus O two के मिलने से क्या बना एच टू ओ। तो ये क्या है, रिएक्शन है रासायनिक, ठीक है, ये एक रासायनिक अभिक्रिया है। तो इस पर क्या हुआ, ये जो अभिक्रिया इस पर क्या होता है, ये जो आप एच टू और ओ टू देख रहे हो ये क्या है, अभिकारक है, और ये जो एच टू ओ बना है ये क्या है, उत्पाद। तो अभिकारक से क्या बनता है, उत्पाद। तो बात हुई कि रसायन विज्ञान की अब वह ब्रांच है जिसमें रासायनिक अभिक्रियाओं की दर एवं उसके दर को प्रभावित करने वाले कारक जैसे सांद्रता, ताप, उत्प्रेरक की उपस्थिति आदि के प्रभाव का अध्ययन किया जाता है रासायनिक बलगतिकी Chemical kinetics के अंतर्गत, ठीक है। तो ये बात आप जान गए कि इस पे क्या होता है कि इसकी ये जो आप रासायनिक बलगतिकी में क्या होगा, ये जो आप रिएक्शन देख रहे हो अभिकारक से उत्पाद, तो ये क्या है, एक रिएक्शन है अभिक्रिया। तो इस अभिक्रिया और इस अभिक्रिया की गति का रासायनिक बलगतिकी के अंतर्गत हम लोग अध्ययन करते हैं। मतलब कि रासायनिक बलगतिकी में क्या होगा कि आपका अभिक्रिया की दर क्या है, अभिक्रिया किस गति से चल रही है, वो बात हम जानते हैं, ठीक है। तो देख सकते हो ये बात है रासायनिक बलगतिकी की, ठीक है। देखो वही पढ़ सकते हो कि उसको दर को प्रभावित करने वाले कारक जैसे सांद्रता, ताप, उत्प्रेरक की उपस्थिति आदि के प्रभाव का अध्ययन किया जाता है। अब हम इस पे देखेंगे ये जो आपकी रिएक्शन है ये कितने टाइप से हो सकती है। देखो रिएक्शन जो होती है तीन टाइप से हो सकती है। पहली तीव्र अभिक्रिया मतलब फास्ट रिएक्शन जो कि बहुत फास्ट होती है, ठीक है। मतलब इस पे क्या होता है, अभिकारक से उत्पाद तुरंत बन जाता है। देखो कहा गया कुछ रासायनिक अभिक्रियाओं की चाल इतनी तीव्र होती है कि वे तत्क्षण कि वे तत्क्षण हो जाती है। मतलब तत्क्षण का मतलब तुरंत हो जाती है, जिनकी गति क्या होती है बहुत तेज होती है, ठीक है, जिनकी गति क्या होती है बहुत तेज होती है। तो वही बात हुई कि कुछ रासायनिक अभिक्रियाओं की चाल इतनी तीव्र होती है कि वे तत्क्षण हो जाती हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हमने लिया है, लिया है एन ए ओ एच, plus H C L. जब इसकी क्रिया हुई तो एन ए सी एल अलग निकल गया और एच टू ओ आपका अलग निकल गया। तो इस पर क्या हुआ, ये तीव्र अपक्रिया है। क्यों तीव्र अपक्रिया है? क्योंकि ये बहुत तेज़ी से होती है। ये मतलब एन ए ओ एच की जब एच सी एल से क्रिया हुई तो बहुत कम समय पे एन ए सी एल और एच टू ओ का निर्माण हो गया। ये क्या बना दिया, उत्पाद। तो ये होती है तीव्र अपक्रिया। अगर बात करें हम लोग तो हम तीव्र अभिक्रिया की गति को नहीं ज्ञात कर सकते कि वो कितनी गति से ये अपक्रिया हुई है, इसको हम प्रयोगों द्वारा ज्ञात नहीं कर सकते। ठीक है, तो अब हम देखेंगे किस पर ज्ञात कर सकते हैं, फिर देखेंगे अपक्रिया की दर क्या होती है। तो दूसरा टाइप देख सकते हो अब है अतिमंद अपक्रिया, एक्सट्रीमली स्लो रिएक्शन। कुछ अपक्रियाओं की चाल इतनी मंद होती है या कह रहे हो इतनी धीमी होती है कि कई दिनों या कई वर्षों में भी कोई रासायनिक परिवर्तन नहीं होता, मतलब बहुत धीमी होती है। ठीक है, इस प्रकार की अपक्रिया अतिमंद अपक्रिया कहलाती है। जैसे लोहे पर जंग लगना, लोहे पर जंग लगना एक क्या है, बहुत धीमी घटना है, अतिमंद क्रिया है। कोई गारंटी नहीं कि लोहे पे जो जंग है एक दिन में लगेगी, दो दिन में लगेगी, ठीक है, तो कितने दिनों में लगेगी, वही कह रहा है कई दिनों या कई वर्षों में भी कोई रासायनिक परिवर्तन नहीं होता। ठीक है, और जैसे एग्जाम्पल लोहे पर जंग लगना, तो ये क्या होती है, अतिमंद अपक्रिया। इसकी गति को भी, इसकी दर को भी हम लोग ज्ञात नहीं कर सकते, इसकी दर को हम लोग ज्ञात नहीं कर सकते क्योंकि ये बहुत धीमी होती है। हम ज्ञात किसकी दर को करेंगे, मंद अपक्रिया की। तो चलो बात करें मंद अपक्रिया स्लो रिएक्शन की। तो कह रहा है अभिक्रियाएं कुछ स्लो रिएक्शन क्या होती है, वे अपक्रियाएं जो कुछ मिनटों या कुछ घंटों में पूर्ण हो जाती हैं, ऐसी अपक्रियाएं मंद अपक्रिया कहलाती है। जैसे हाइड्रोजन परऑक्साइड का अपघटन, एच टू ओ टू क्या है, हाइड्रोजन परऑक्साइड। ये जो एच टू ओ टू देख सकते हो यहाँ पे इसका अपघटन हुआ H two O plus O two पे, H two O plus O two पे जब इसका अपघटन हुआ तो ये कैसी अपक्रिया कहला रही है, मंद अपक्रिया, क्योंकि ये क्या हो रही है, स्लो है। और ये क्या थी, अति मंद थी, बहुत साल लगते थे इसको होने में, लेकिन इसको क्या हुआ, कुछ मिनटों या घंटों में ही हो जाती है ये। देख सकते हो हाइड्रोजन परऑक्साइड का अपघटन, इसकी दर को हम प्रयोगों द्वारा ज्ञात कर सकते हैं। मतलब ये जो हाइड्रोजन परऑक्साइड का अपघटन हुआ, इसकी दर को हम क्या कर सकते हैं, प्रयोगों द्वारा ज्ञात कर सकते हैं। और इसी दर को हम लोग अभिक्रिया दर, रेट ऑफ रिएक्शन कहते हैं। इसकी दर को क्या कहते हैं, रेट ऑफ रिएक्शन। तो बात क्या हुई, आपको इस चैप्टर पे क्या पढ़ना है, पहले हमने देखा तीव्र अपक्रियाएं, अतिमंद अपक्रिया और मंद अपक्रियाएं। अब हमने अभिक्रियाएं जान ली कितने टाइप से हो सकती हैं। अब इनके टाइप जानने के बाद हमें क्या जानना पड़ेगा कि इन अपक्रियाओं की गति क्या है और हम गति किन की ज्ञात कर सकते हैं। हम केवल मंद अपक्रियाओं की गति को ज्ञात कर सकते हैं, अतिमंद अपक्रियाओं की गति को क्यों नहीं ज्ञात कर सकते, क्योंकि ये बहुत धीमी होती हैं। और इसी प्रकार तीव्र अपक्रियाओं की गति को भी हम नहीं ज्ञात कर सकते। तो इस चैप्टर पे हम क्या सीखेंगे, मंद अपक्रियाओं की गति को ज्ञात करना, ठीक है। तो अगले वीडियो पे हम पढ़ने वाले हैं अभिक्रिया दर, रेट ऑफ रिएक्शन। तो ये इसका इंट्रोडक्शन वीडियो था जिस पे हमने मंद अपक्रियाएं और आपकी अतिमंद अपक्रियाएं, इसी प्रकार तीव्र अपक्रियाएं देखी, ठीक है। तो देख सकते हो unit 1 जो है बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ही आसान है, कहा जाए बहुत आसान है, ठीक है। एकदम आसानी से एक के बाद एक वीडियो आएंगे रोज और बहुत ही आसान होने वाला है चैप्टर, ठीक है। तो देख सकते हो तीव्र अपक्रिया देखी एकदम आसानी से। तो भाई ये बात थी आपकी bsc3rdsemesterchemistry की, unit 1 था Chemical kinetics रासायनिक बलगतिकी। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिएगा। Okay, thanks for watching this video.